हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको Realme 8 के realme ui 2.0 के अप्रैल मंथ के New Software Update के चेंज लॉग के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिल जाएगा और क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम एक न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। अब यहाँ पर Realme वालों ने Realme 8 के अंदर realme ui 2.0 का एक और न्यू अपडेट जो है रोल आउट करना चालू कर दिया है। यहाँ पर देखेंगे Realme 8 का मॉडल नंबर RMX3085 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है A.10 है। दोस्तों इसका OTA update का साइज मुझे पता नहीं है क्योंकि दोस्तों ये अभी हाल ही में रोल आउट हुआ है, तो इसका OTA update का साइज मुझे पता नहीं है। अगर दोस्तों आपको ये अपडेट मिल गया होगा तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि इसका OTA update का साइज कितना है, तो मैं आपके कमेंट को पिन कर दूंगा। तो ये था दोस्तों Realme 8 का बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात करते हैं इसके अपडेट लॉग की। तो यहाँ पर देखेंगे अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर अप्रैल 2021 का लेटेस्ट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मिलता है, जो कि अच्छी बात है। करेंट मंथ का इनहेंस सिस्टम सिक्योरिटी देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों कैमरा के अंदर भर भर के ऑप्टिमाइजेशन और बग फिक्सेस हुए हैं। जहाँ पर बात करें फ्रंट कैमरा के अंदर बैकलाइट कंडीशन में इमेज क्लियरिटी ठीक से नहीं आता था तो उसको ऑप्टिमाइज किया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो रियर कैमरा के अंदर फूड सीन्स में इमेज इफेक्ट जो है ठीक से वर्क नहीं कर पाता था तो उसको भी ऑप्टिमाइज करके ठीक किया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो रियर कैमरा में नॉर्मल मोड के टाइम पर इमेज क्लियरिटी ठीक से नहीं आता था तो उसको भी ऑप्टिमाइज करके अच्छा कर दिया है, जिससे कि बेटर फोटो देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो रियर कैमरा में 64 मोड के टाइम पर कुछ सिचुएशन में इमेज में नॉइज दिखाई देने लगता था तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू ऑप्टिमाइज करके अच्छा कर दिया है, जिससे कि 64 मेगापिक्सल में फोटो लेने पर अच्छा फोटो देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम पर इमेज क्लियर नहीं आता था तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू ऑप्टिमाइज करके ठीक कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो रियर कैमरा में फ्लैश लाइट के टाइम पर इमेज क्लियरिटी का इशू होता था तो उसे भी ऑप्टिमाइज करके अच्छा कर दिया है, जिससे कि क्लियर फोटो देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो अगर आप किसी थर्ड पार्टी ऐप से क्यूआर कोड स्कैन करते थे तो उस टाइम पर फोकस इशू होता था, ठीक से क्यूआर कोड को स्कैन नहीं कर पाता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो यहाँ पर फ्रंट कैमरा में आउटडोर सिचुएशन के टाइम पर इमेज जो है रेड रेड दिखाई देने लगता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो रियर कैमरा में कलर शिफ्टिंग का इशू होता था, कलर जो है ठीक से प्रॉपर एडजस्ट नहीं कर पाता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो अगर आप कैमरा यूज करते हैं तो उस टाइम पर लेगिंग इशू देखने को मिलता था कुछ सिचुएशन में, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो फिंगरप्रिंट के अंदर यहाँ पर फिंगरप्रिंट लॉजिक को ऑप्टिमाइज किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। साथ ही फिंगरप्रिंट में अनलॉक करने का जो एक्सपीरियंस है उसको इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर अनलॉकिंग एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के थ्रू। तो यह था दोस्तों Realme 8 का full update log change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर नहीं मिला होगा तो वन वीक वेट कर लीजिए, वन वीक के अंदर डेफिनेटली ये अपडेट जो है आपको मिल जाएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।